जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Alka india company के बारे में बात करेंगे। देखिए, Alka india का जो शेयर है डीमेट अकाउंट से इन दिनों गायब दिख रहा है। तो अब ऐसे में बहुत से लोग टेंशन में आ गए हैं कि आखिर इसमें क्या हो गया, क्या यह कंपनी भी डिलिस्ट हो गई? जबकि ऐसा नहीं है, कंपनी डिलिस्ट नहीं हुई है और आपका एक पैसा का भी नुकसान नहीं होगा। आप इस वीडियो को पूरा देखिए, हर एक बात आपको समझ में आ जाएगी। आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, Alka india जो कंपनी है टेक्सटाइल सेक्टर से जुड़ी हुई कंपनी है। तो एक बात होता है कि बिजनेस मॉडल कंपनी का काफ़ी ठीक है और इस तरह की जो बिजनेस मॉडल वाली कंपनियाँ होती हैं, फंडामेंटल बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं भी हो तभी कंपनी का फ्यूचर काफ़ी ब्राइट होता है। तो इस बात के लिए आप निश्चिंत हो जाइए, कंपनी डूबी नहीं है और ना ही डिलिस्ट हुई है। यह जो है कंपनी यार्न और फैब्रिक का मैन्युफैक्चर और सेल्स करती है। देखेंगे उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में इनकॉर्पोरेट हुआ था, तो इतना जल्दी डूबने का तो कोई चांस ही नहीं है। समझिए, मार्केट कैप है इसका एक सौ बयालीस करोड़ रुपया, यानी कि एक तो मतलब पेनी स्टॉक है, लेकिन काफ़ी छोटी कंपनी नहीं है। जिससे पेनी स्टॉक में होता है बहुत सी कंपनियां दस करोड़ बीस करोड़ के आसपास के होते हैं, लेकिन उस हिसाब से देखें तो काफ़ी बड़ी कंपनी है और टेक्सटाइल सेक्टर की कंपनी तो सामान्यतः इसका मार्केट कैप जो पेनी स्टॉक की कंपनी होती है उसके कंपेरिजन में थोड़ा अधिक ही होता है। और share price देखिए दो रुपये छियासी पैसा था लास्ट ट्रेडिंग सेशन के दौरान, जिस दिन यह मतलब ट्रेड कर रहा था मार्केट में चार अप्रैल के दिन, उस दिन, और उसमें थोड़ा सा अप ट्रेंड देखने को मिला था, अतः share price अभी थोड़ा और ऊपर ही जा रहा था, तब तक अचानक से आपके डीमेट अकाउंट से गायब हो गया। तो इसके बारे में हम लोग आगे बात करेंगे, फिलहाल आप देखते चलिए। इसने हाई लगाया है पाँच रुपये नवासी पैसा का, करीब करीब छः रुपये के आसपास, और यह ऑल टाइम हाई है। अधिकतम इस कंपनी का share price अभी तक यहाँ तक आया है और ये आया था इसी साल जनवरी दो हज़ार बाईस में, करीब उन्नीस जनवरी को इसने अपना हाई बनाया था। उसके बाद कंपनी का share price continuous down जाने लगा और यह डाउन गया एक मार्च तक, मतलब करीब करीब डेढ़ माह तक कंपनी का share price जो है डाउन ट्रेंड में रहा। और फाइनली दो मार्च के दिन से इसमें अप ट्रेंड ग्राफ स्टार्ट हुआ, मतलब share price ऊपर जाने लगा। और जब ऊपर जा रहा था दो मार्च के दिन, उस दिन इसका share price था दो रुपये सत्रह पैसा, यानी कि दो रुपये सत्रह पैसा से अपना फिर से चढ़ना इसका स्टार्ट हो गया था और चढ़कर दो रुपये छियासी पैसा तक आया था। अभी और ऊपर जाता तब तक इसमें ट्रेडिंग बंद हो गया। अब यहाँ समझिए हुआ क्या कि पाँच अप्रैल के दिन से यह आपके डीमेट अकाउंट से इसका जो share price, जो शेयर था आपके डीमेट अकाउंट में गायब दिखने लगा। इस गायब देखने के पीछे की वजह क्या है उस पर आते हैं, लेकिन फिलहाल ये समझ लीजिए कि यह चूंकि जब आपके डीमेट अकाउंट से गायब हुआ उसके पहले सेबी की तरफ से या इस कंपनी की तरफ से कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया। तो देखिए, सामान्यतः इस केस में ऐसा होता है कि कोई नोटिफि-, कोई नोटिफिकेशन कंपनी की तरफ से या सेबी की तरफ से अपने शेयर होल्डर्स को नहीं दिया जाता है जब इस तरह का बात होने वाला होता है, तो इसलिए कोई ज़्यादा चिंता की बात नहीं है। लेकिन चिंता की बात यह है कि इसमें यह डीमेट अकाउंट से गायब क्यों दिख रहा है, ट्रेडिंग क्यों इसमें क्लोज कर दिया गया है। समझिए, सेबी ने क्या किया है कि इस स्टॉक में, Alka india स्टॉक में ट्रेडिंग रिस्ट्रिक्टेड कर दिया है, यानी कि इसमें ट्रेडिंग बंद कर दिया गया है। हालांकि यह कंपनी डीलिस्ट नहीं हुई है। देखिए, मैं फिर कहता हूँ, कंपनी डीलिस्ट नहीं हुई है, डीलिस्ट होना अलग चीज़ है, सिर्फ ट्रेडिंग बंद हुआ है। ट्रेडिंग बंद हुआ है तो दोबारा ट्रेडिंग ओपन भी हो जाएगा, फिर आपके डीमेट अकाउंट में शेयर शो करने लगेगा, इसलिए चिंता की कोई बात नहीं है। समझिए कि ऐसा हुआ क्यों है, क्योंकि सेबी ने इस स्टॉक को G S M six list में डाल दिया है। सामान्यतः किसी भी स्टॉक को जी एस एम फोर लिस्ट तक ही डाला जाता है। इसके पहले यह स्टॉक जी एस एम फोर में था, लेकिन अचानक पाँच अप्रैल को सेबी ने इसको जी एस एम फोर से जी एस एम सिक्स सिक्स स्टेज में डाल दिया। और जब कोई स्टॉक जीएसएम सिक्स की कैटेगरी में आ जाता है तो उसे बहुत उसे सामान्यतः रिस्ट्रिक्टेड ही कर दिया जाता है। ऐसी स्थिति में क्या होता है कि उसमें trading क्लोज हो जाता है और आपके डीमेट अकाउंट से गैप दिखने लगता है। हालांकि अगर कोई स्टॉक जीएसएम फोर लिस्ट में भी होता है, जीएसएम थ्री, जीएसएम टू लिस्ट में होता है, तब भी वो आपके डीमेट अकाउंट से गायब ही दिखता है। लेकिन सप्ताह में एक दिन मंडे के दिन उसमें trading होती है। जैसे कुछ दिन पहले एसीआई इन्फोकॉम एक शेयर है उसको जीएसएम लिस्ट में डाला गया था, फिर भी उसमें कम से कम मंडे के दिन trading हो रही थी। लेकिन एक और स्टॉक है जिसका नाम है सी ई एस ऑट्स, इस स्टॉक को भी सेबी ने जी एस एम सिक्स के कैटेगरी में डाला था, तो इसमें भी trading सामान्यतः क्लोज कर दिया गया था। और जब इस तरह के स्टॉक मतलब जो जो जी एस एम सिक्स की कैटेगरी में आ जाते हैं तो उसमें कब trading होगा यह कोई नहीं जानता। जैसे जी एस एम फोर लिस्ट में जो कंपनियां होती हैं उनमें तो एक दिन सप्ताह में trading होता है या फिक्स है, लेकिन जब फोर के बाद और ऊपर के स्टेज में कंपनियां चली जाती हैं तो उसमें कब trading होगा यह कोई फिक्स नहीं होता। इसी में देखिए लास्ट इसका जो trading हुआ था उन्नीस जनवरी को हुआ था और उन्नीस जनवरी के बाद देखिए बाद चौबीस मार्च को trading हुआ। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि अभी जो Alka india company है और आप अगर इस कंपनी के शेयर होल्डर्स हैं तो अभी तो ये जी एस एम सिक्स में है, कब इसमें trading होगा यह कोई नहीं जानता। लेकिन आपको पैनी नज़र बना के रखना है अपने पोर्टफोलियो में उस स्टॉक पर कि किस दिन आपके स्टॉक में शो कर रहा है, और जिस दिन आपके स्टॉक में शो करेगा Alka india यानी कि उस दिन उसमें trading होगा, और जिस दिन trading होगा आप मार्केट प्राइस पर उसको बेच के निकल जाइएगा। अब समझिए ओवरऑल बात करते हैं कि आखिर इन सबके पीछे कारण क्या है। देखिए कंपनी का फंडामेंटल कुछ खास अट्रैक्टिव नहीं है, बहुत मतलब बिजनेस मॉडल तो काफ़ी बढ़िया है लेकिन इसका फंडामेंटल बहुत बढ़िया नहीं है। इसका रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड यानी कि आर ओ सी दोनों निगेटिव में है। अगर एक भी पॉजिटिव में होता तो मानकर चलते कि चलिए ठीक है, लेकिन दोनों निगेटिव में है और उसके बावजूद यह स्टॉक तीस पैसा से बढ़कर छः रुपया तक आ गया। रिटर्न देखेंगे तो करीब करीब दो हज़ार से भी अधिक का रिटर्न होता है। तो ये निगेटिव में होने के बावजूद इतना अधिक रिटर्न दे दिया। और पिछले अगर अक्टूबर से देखें तो अक्टूबर से इस कंपनी का share price लगातार बढ़ रहा था, बढ़कर जनवरी तक आया जहां इसने अपना हाई बनाया था और अभी भी ऊपर जाता, लेकिन तब तक सेबी ने इसको रेस्ट्रिक्टेड कर दिया, इसमें trading बंद कर दिया। तो यहाँ तक आप बातें समझ गए। अब आगे समझिए आगे क्या हो सकता है। तो देखिए इकतीस मार्च को इस कंपनी की तरफ से एक अपडेट आया था, उसमें कहा गया था कि आ, मतलब इस कंपनी के जो डायरेक्टर्स हैं उन्होंने इसका जो trading विंडो होता है उसको क्लोज कर दिया है। और जब भी कोई trading विंडो क्लोज किया जाता है तो उसका मतलब होता है कि कोई क्वार्टरली रिजल्ट आने वाला होता है। तो अभी तो क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने वाले हैं, तो एक बात तो स्पष्ट हो गया कि अब इस कंपनी के क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने वाले हैं। रिजल्ट हो सकता है अप्रैल में आ जाए। तो जब क्वार्टर फोर के रिजल्ट आने वाले हैं तो इतना तो स्पष्ट है कि अब इस कंपनी का जो trading रेस्ट्रिक्टेड किया गया है बहुत दिनों तक ये रेस्ट्रिक्टेड नहीं रहेगा, जल्द इसमें trading ओपन कर दिया जाएगा। इसलिए चिंता और घबराने की कोई बात नहीं है, कंपनी ठीक है, आपका पैसा डूबा नहीं है, कंपनी डिलिस्ट नहीं हुई है। बस आप तनाव नहीं लीजिए, आराम से शांति से देखते रहिए कि इसमें trading ओपन किस दिन हो रहा है। जिस दिन ओपन हो रहा है आप बेच के निकल जाएगा, या अगर बने रहना चाहते हैं तो बने भी रह सकते हैं, कोई चिंता की बात नहीं है। इसके अलावा अगर मन में कोई सवाल है, कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे comment में पूछ सकते हैं। पर्सनली मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।